Hello Friends, आपका हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। Friends, गर्भावस्ता के दौरान चोटी-चोटी सी बाते होती हैं जो गर्वती महिलाओं को काफी परेशान करती हैं। उन्हीं मेंसे एक है गर्वती महिलाओं की सरीर में खुजली होना। क्योंकि प्रिग्नेंसी के दौरान कई मेटा वॉलिम और हार्मोनल बदलाव आने लगती हैं जिस वज़े से खुजली यानि खारिश होने लगती है। गर्वावस्ता बढ़ने पर पेट तथा इस तनों के आसपास भी खुजली होने लगती है। इसलिए होने लगता है क्योंकि ब्रून का आकार बढ़ने की बज़े से पेट का आकार भी बढ़ने लगता है। इस बज़े से तालमेल बिठाने के लिए पेट की बाहरी की तचा में खिचाव पैदा हो जाता है और खुजली होने लगती है। अगर तचा में किसी भी हिस्से में आप खुजली से परिशान है तो मैं आपको जो टिप्स बताने वाली हूँ, आप उनको फॉलो करिए, आपको आराम मिलेगा, तो चलिए शुरू करते हैं। आप सुद्ध तेसी घी को हलका सा गुनगुना कर लीजिए और फिर इससे अपनी सरीर पर मालिश करिए, इससे आपको खुजली से निजात मिलेगी। बादाम के तेल में हलका सा पानी मिलाकर अपनी सरीर की मसाज करें। खुब पानी पियें, जिससे सरीर में पानी का इस तरक अच्छा रहे, पानी तचा को मुलायम और लचीरा रखता है, खुजली में आराम मिलता है। नहाने के पानी में एक डखकन, डिटॉल या कोई भी एंटिसेप्टिक लिक्विड डाल कर नहाएं। इस सारे हानिकारव बैप्तिरिया खतम हो जाते हैं और जो भी आपकी सरीर के खुजली वगःरा है, वो खतम हो जाती है। हफ़ते में एक बार आप नीम के पानी का इस्तिमाल जरूर करें नीम का पानी जो होता है या नीम होती है एक औसदी होती है इसलिए नीम को गरम पानी में अबार ले और जो पानी निकले उस पानी से नहाए या उसको आप साधा पानी में मिला ले उससे नहाए इससे आपकी सरीर की खुजली बिल्कुल खतम हो जाएगी यह बिल्कुल आयर्वेदिक और सौपरसित रामबान उपाय है कभी भी नहाने पर यहाथ पैर धोने की बाद रगड़ कर सरीर को ना पहुचे हलकी हलकी हाथों से टौबिल से पहुचे और पहुचने के तुरंद बाद कोई बादाम या नारियल का तेल या सरसों का तेल लगा ले ताकि तचा में नमी बरकरार रहे अगर आपको खुजली की समस्या है तो ज़्यादा देर तक पानी में काम ना करें पानी में ज़्यादा दे तक रहने से तचा की नमी चली जाती है और तचा सुस्क हो जाती है जिससे खुजली की समस्या पैदा हो जाती है तो फ्रेंट्स ये थे कुछ टिप्स जिनको आफ फॉलो करके सरील से खुजली की समस्या से निजात पा सकती है तो friends उम्मीद करती हूं कि वीडियो पसंद आया होगा यदि friends वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like share करना न भूले और ऐसे वीडियो देखना चाहेते हैं तो चैनल को subscribe करें Thank you